हर्याना के सीएम मनोहर लाल ने कहा है कि राकेश ठिकेट उत्तर प्रदेश के किसानों को क्यों नहीं समझा रहे हैं हर्याना को कुरुक शेत्र क्यों बना रहे हैं उन्होंने कहा कि हर्याना के किसान सुखी और संपन्न कुछ लोग इनके बहकावे में आ गए हर्याना के कुछ किसान नेता किसान आंदोलन को स्वार्थ के लिए चला रहे हैं हर्याना के मुख्य मंत्री मनोहरलाल खटर और परिवेहन मंत्री मूलचन शर्मा की अध्यक्षता में अफसरों के साथ हुई माइनिंग डिपार्टमेंट की मीटिंग में सीम ने ये बात कही है कॉंट्रेक्टर की कुछ खामिया भी दोरान बताई गई जिसे मीटिंग के दोरान सुलजा दिया गया वही सीम मनोहरलाल खटर ने ये भी कहा कि कुछ फर्स्ट एड नेता है जिसकी मनशा कुछ और है वह केवल अपना हित साथ रहे है और किसानों का कंधा इस्तमाल कर रहे है चन्डीगर से सौरफ शर्मा की रिपोर्ट अगस्तमाल खटर ने जिसे कहा है कि तीनों कानून बहुत ही सोच समझ करके किसानों के हित के लिए बनाय गए है लेकिन कुछ ऐसे फ्रस्टेटेड नेता है जिनकी मनशा कुछ और है वो किसानों के हित के लिए कोई बात नहीं कर रहे हैं बलकि अपनी कुछ उनके स्वार्थ हैं, अपने कुछ हित साधने के लिए किसानों का कंदा वो प्योग कर रहे हैं, और चाहे वो चलूनी हो, चाहे राकेश टिकायत हो, राकेश टिकायत को अगर समझाना ही है किसानों को तो उत्तर पतेश में जाकर करके समझाएं, हरियाना म किसान जो है वो ठीक है, सुखी हैं, लेकिन कुछ एक लोग ऐसे हैं, जो बैकावब में आये हुए हैं, उनके लिए भी हम अपील करते हैं, कि वो बैठ करके और बात्चित करें, पॉइंट टू पॉइंट बात्चित करने के बाद, क्लोज टू क्लोज चर्चा करने के पास-पास के परादतों ने किसी नहीं पर नहीं की, हमने किसानों को सुविधाओं में, जितने उनके मौावजे हैं, वो समय पर देना, जितने उनकी, यानि उनको इंप्लिमेंट्स देने हैं, जितने लोन देने हैं, वो सारे समय पर कर रहे हैं, तो इसलिए किसानों को सब कोई किसान के लिए कठ्राई हर्याना मने है। राज घराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राईज